शायद ही कोई होगा जिसे रिमोट कार चलाना पसंद ना हो, वो भी ऐसी कार जिसे हम अपने मोबाइल से ऑपरेट कर सके। आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि मोबाइल से ऑपरेट होने वाली रिमोट कार कैसे बनाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम कार बनाएंगे, जिसके लिए हम एक किट का यूज़ करेंगे। So let's open the box. यह वीडियो थोड़ा सा बड़ा होने वाला है क्योंकि यहाँ हम दो तरीके यूज़ करने वाले हैं। इस किट में आपको ये सारी चीज़ें मिलेंगी। Acrylic chassis 2 parts, top और बॉटम के लिए, मोटर सपोर्टिंग पार्ट्स, इनकी मदद से हम मोटर्स को मेन बॉडी से अटैच करेंगे, 4 गियर मोटर्स, 4 व्हील्स, 4 कोडेड डिस्क, कुछ वायर्स, प्लास्टिक स्टड्स, कुछ स्क्रूज और M3 bolts. Electronics में आपको ज़रूरत होगी Arduino uno की, L298 motor driver की, HC-05 Bluetooth module की, 3 18650 बैटरीज की और उनके होल्डर्स और कुछ एक्स्ट्रा वायर्स। तो चलिए अब कार बनाते हैं। सबसे पहले तो हम मोटर सपोर्टिंग पार्ट्स की मदद से गियर मोटर को मेन बॉडी से अटैच करेंगे, जो कि कुछ इस प्रकार होगा। कोडेड डिस्क को लगा लेते हैं। इस project के लिए अगर कोडेड डिस्क को अटैच नहीं करेंगे तो भी चलेगा। मोटर अटैच करते समय ध्यान रहे कि मोटर के टर्मिनल्स अंदर के साइड हो। इसके बाद नट्स को लगाते हैं और उन्हें टाइट कर लेते हैं। क्लियरिटी के लिए सेम प्रोसेस को एक बार दोबारा सेकंड मोटर के साथ रिपीट करते हैं।
इसी तरह थर्ड और फोर्थ मोटर्स अटैच कर लेते हैं। सिंगल लिथियम आयन की मदद से मोटर के डायरेक्शन चेक कर लेते हैं, जिससे कि हम उन्हें पैरेलल में कनेक्ट कर सकें। तो चलिए हम दोनों साइड्स की मोटर्स को एक एक करके पैरेलल में कनेक्ट कर लेते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स अटैच करने के पहले आप चाहे तो एक बार फिर से मोटर डायरेक्शन चेक कर सकते हैं। प्लास्टिक स्टड्स और स्क्रू की मदद से अपर बॉडी को अटैच कर लेते हैं।
अब चारों व्हील्स अटैच कर लेते हैं। टॉप एक्रिलिक पार्ट की वजह से व्हील्स अटैच करना थोड़ा मुश्किल था, इसलिए आप चाहे तो टॉप पार्ट लगाने के पहले व्हील्स लगा लेंगे तो आसान रहेगा। आप चाहे तो Arduino Uno attach करने के पहले उसमें Code अपलोड कर सकते हैं। तो चलिए Code देखते हैं, जो कि बहुत सिंपल और समझने में इजी है। अगर आप Schematic की तरह अपनी wiring करेंगे तो आपको Code में कोई भी चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन आप चाहे तो अपने हिसाब से मोटर के GPIOs को चेंज कर सकते हैं। अगर आपको सही लैंग्वेज आती है तो आपको यह कोड ईजीली समझ में आ जाएगा। कुछ समझ में ना आए तो कमेंट्स की हेल्प ज़रूर लीजिएगा। Code का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। USB cable की मदद से Arduino Uno board PC के साथ कनेक्ट करें और Code अपलोड करने के पहले Arduino IDE में टूल्स मेन्यू में जाके आपको बोर्ड सिलेक्ट करना होगा, जो कि Arduino Uno है। साथ ही पोर्ट सिलेक्ट कर लीजिएगा। Wiring डायग्राम या Schematic कुछ इस प्रकार है। इलेक्ट्रॉनिक्स का Schematic या Wiring डायग्राम आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए अब इलेक्ट्रॉनिक्स अटैच करते हैं। सबसे पहले Arduino Uno, फिर Bluetooth module, hot glue के जगह आप डबल साइडेड टेप भी यूज़ कर सकते हैं। फिर L298 motor driver, फिर बैटरी होल्डर्स, मोटर वायर्स को कनेक्ट करते हैं।
वायर्स की मदद से L298 motor driver को Arduino Uno के साथ कनेक्ट करते हैं। कभी भी लिथियम आयन बैटरीज के साथ संभल के काम कीजिएगा। कोई भी project हो और उसमें प्रॉब्लम्स ना आए, ऐसा शायद ही कभी होगा। इस project में भी एक प्रॉब्लम मुझे फेस करना पड़ा और वो ये कि दो fully charge lithium ion batteries पे कार 10 से 15 मिनट्स चलने के बाद Bluetooth मॉड्यूल बार बार डिस्कनेक्ट हो रहा था। उसका रीज़न ये था कि चारों गियर मोटर्स का इनरश करंट ज़्यादा होने के कारण लिथियम आयन बैटरीज का वोल्टेज ड्रॉप हो रहा था। इसलिए मैंने एक 1000 माइक्रोफैराड का कैपेसिटर Bluetooth मॉड्यूल के सप्लाई पे पैरेलल में कनेक्ट किया, जिससे कि कार का 15 मिनट्स का ड्राइव टाइम 30 मिनट से ज़्यादा हो गया। लेकिन इससे मैं सेटिस्फाइड नहीं था, इसलिए मैंने Bluetooth मॉड्यूल और Arduino Uno के लिए सेपरेट बैटरी यूज़ की, जिससे कि कार ड्राइव टाइम 1 घंटा 30 मिनट से ज़्यादा हो गया। ट्रस्ट मी, कार ऑपरेट करते समय Bluetooth का डिस्कनेक्ट होना बहुत इरिटेटिंग था, लेकिन सेपरेट बैटरी अटैच करने के बाद ये प्रॉब्लम नहीं आया। तो चलो अभी टेस्ट करते हैं। एंड्रॉयड प्ले स्टोर पर आपको बहुत सारे Bluetooth रिमोट कार के ऐप्स मिल जाएंगे। इस वीडियो में मैंने जिस ऐप का यूज़ किया है उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। शुरुआत में टेस्ट करते समय आप कार को किसी चीज़ पर रख सकते हैं जिससे उसके व्हील्स हवा में रहेंगे। इस वीडियो में कुछ भी स्पॉन्सर्ड नहीं है, मुझे जो पसंद है मैं वो आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और ऐसी ही और वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करना ना भूलें। आप अपने थॉट्स और सजेशंस नीचे कमेंट्स में लिख सकते हैं। आप चौक की मदद से ट्रैक बना सकते हैं।
यहाँ पे हमारी मोबाइल ऑपरेटेड रिमोट कार पूरी हो जाती है। भले ही कार चलने में अच्छी हो, लेकिन दिखने में भी अच्छी होनी चाहिए। तो चलिए इसी कार को सुंदर और क्लीन बनाते हैं। इसलिए हम एक जनरल पर्पस PCB का यूज़ करेंगे ताकि वायर्स कम से कम हो और हम Bluetooth मॉड्यूल और मोटर ड्राइवर उस पर सोल्डर कर सके। प्लग एंड प्ले PCB की वजह से सर्किट को Arduino Uno के साथ अटैच करना इजी हो जाता है। L298 motor driver को अटैच करना Clean Car बनाने का सबसे चैलेंजिंग पार्ट था। इसके लिए हमें इनपुट के 10 mm के बक स्ट्रिप को डीसोल्डर करके वहाँ 20 mm के बक स्ट्रिप को सोल्डर करना होगा। यहाँ आपको किसी की हेल्प भी लेनी पड़ सकती है।
इससे L298 motor driver के इनपुट्स Arduino Uno के बोर्ड के साथ रिवर्स में अटैच होंगे। ये प्रॉब्लम हम मोटर्स के वायर को स्वैप करके सॉल्व कर सकते हैं। अगर कुछ कंफ्यूजन हो तो Wiring डायग्राम ज़रूर देखिएगा। बॉटम साइड से PCB कुछ ऐसा दिखेगा। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और ऐसी ही और वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करना ना भूलें। देखने के लिए thank you, good bye. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।